तो hello guys, first of all आप सबका दिल से शुक्रिया, आप सबकी प्यार और सपोर्ट की वजह से हम बन चुके हैं दस हज़ार फैमिली मेम्बर। Jk spoken English ने जीरो से लेके दस हज़ार सब्सक्राइबर तक की जर्नी कंप्लीट की। ये सब पॉसिबल हुआ आप सबके प्यार और सपोर्ट की वजह से। होपफुली बहुत ही जल्द हम ट्वेंटी के फिफ्टी के तक रीच करेंगे। ऐसे ही अपना प्यार और सपोर्ट देते रहिए। So guys, listening spelling practice के चार पार्ट हमने अपलोड किए थे जिस पे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला। उससे आइडिया मिलता है कि आप सबको वाकई में इस तरह की वीडियोस की ज़रूरत है। दैट्स वाई हम आपको बोलते रहते हैं कि वीडियो के नीचे comment किया करो ताकि जो हमें आइडिया मिल सके और उसके अकॉर्डिंग आपको कंटेंट है वो प्रोवाइड कर सके। सो, आज की वीडियो में टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करने जा रहे हैं कि कैसे आप अपने लिसनिंग स्पेलिंग एरर को परमानेंटली ख़त्म कर सकते हैं। ये tips and tricks hundred percent work करेंगे। सो वीडियो को विदाउट स्किप के वॉच करना बिकॉज आपको तभी बेनिफिट होगा। स्टार्ट करने से पहले अगर इस चैनल पर नए हो तो कर लेना सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि जो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। So without wasting our time let's get started. Number first, कोई भी वोकैब का वर्ड हो, जब आपको ठीक से उसका मीनिंग पता चल गया या फिर स्पेलिंग हो आपको ठीक से लिखना आ गया तो वो पर्टिकुलर स्पेलिंग लाइफ टाइम के लिए आपका हो गया। टिप नंबर फर्स्ट ये है कि मोस्ट ऑफ द टाइम वही सेम स्पेलिंग है वो रिपीट होते रहते हैं। हम ट्राई कर रहे हैं कि आपके लिए एक प्रॉपर लिस्ट बनाएं, वीडियोस के थ्रू आपकी प्रैक्टिस करवाएं। चार वीडियोस जो हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं उनसे प्रैक्टिस करो, देखो कि आपके कितने करेक्ट हैं और कितने रॉन्ग हुए हैं। जो आपके रॉन्ग स्पेलिंग है उनकी एक अलग से लिस्ट बना लो। डेली बेसिस पे first of all morning time then evening time उनसे प्रैक्टिस करो और फिर चेक करो कितने स्पेलिंग आपके करेक्ट हुए और कितने इनकरेक्ट। ऐसा ही तीन से लेके चार दिन तक आप करो, गारंटी है कि वो स्पेलिंग जो आपके हमेशा रॉन्ग होते थे वो करेक्ट होंगे ही होंगे। टिप नंबर टू, कई बार बच्चे बहुत ज़्यादा ट्राई करते हैं उसके बावजूद भी अपने स्पेलिंग्स को इम्प्रूव नहीं कर पाते। उस कंडीशन में आप क्या करोगे, जिस भी पर्टिकुलर स्पेलिंग में आपको प्रॉब्लम है उसे तोड़ के लिखोगे, तोड़ के ही उसे याद करोगे। एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं, एक वर्ड लेते हैं हम chocolate. Most of the time बच्चों को चॉकलेट को लिखते टाइम प्रॉब्लम होती है, तो उसे आप कैसे याद करोगे, कैसे उसको लिख के प्रैक्टिस करोगे, उसे डिवाइड कर लोगे तीन हिस्सों में। चो को लेट, सी एच ओ को अलग कर लोगे, सी ओ को अलग कर लोगे और लेट को अलग कर लोगे। चो को लेट, ऐसे उसे याद करोगे, ऐसे उसे लिख गारंटेड जो भी स्पेलिंग आपके मिसस्पेल होते हैं अगर इस वे से आप उनकी प्रैक्टिस करोगे तो आपके इम्प्रूव होंगे ही होंगे।
जो भी स्पेलिंग आपके मिस।
इसका एक बेनिफिट आपको और होगा, एग्ज़ाम में आपको चॉकलेट वर्ड आ जाता है, ठीक है, आपको उसे लिखना नहीं आता ठीक से, स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है आपसे, तो आप एग्ज़ाम में याद कर लोगे कि हाँ मैंने इसे तीन हिस्सों में डिवाइड किया था, चोकोलेट, एग्जैक्टली आपको याद आ जाएगा। कुछ और वर्ड्स को देखते हैं, लाइक लाइब्रेरी। लाइब्रेरी को लिखते टाइम भी बच्चों को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। आप नीचे comment सेक्शन में बताना कि आपको किस वर्ड को लिखते टाइम प्रॉब्लम होती है। तो लाइब्रेरी को भी आपने अगर तो वर्ड बड़ा है उसे तीन हिस्सों में डिवाइड कर लेना है, अगर छोटा है उसे दो हिस्सों में डिवाइड कर लेना है। तो लाइब्रेरी को हम दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे बिकॉज ये छोटा वर्ड है, लिव को अलग कर लेना है, रेडी को अलग कर लेना है। ऐसे ही गारंटेड आपकी जो स्पेलिंग मिस्टेक है, स्पेलिंग एरर है, वो परमानेंटली ख़त्म हो जाएंगी। किचन को लिखते टाइम बच्चों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, सेम अपने किचन को दो हिस्सों में डिवाइड कर लेना है। कैफेटेरिया थोड़ा बड़ा है उसे तीन हिस्सों में डिवाइड कर लो। एनर्जेटिक, जो जो स्पेलिंग आपको डिफ़िकल्ट लगते हैं उनके साथ ऐसा ही करो, गारंटी आपकी स्पेलिंग मिस्टेक है वो इम्प्रूव होगी ही होगी। टिप नंबर थ्री और लास्ट टिप, जो भी बच्चे आइल्स एग्ज़ाम की प्रेपरेशन करते हैं वो डेली बेसिस पे अपनी लिसनिंग की प्रैक्टिस करते हैं और फोर्टी मिनट, अराउंड फोर्टी मिनट है वो स्पेंड करते हैं। फोर्टी मिनट में फाइव मिनट प्लस कर दिया करो, फोर्टी फाइव मिनट है आप स्पेंड किया करो। फाइव मिनट को आप कैसे यूटिलाइज़ करोगे, देखो कि कितने आपकी स्पेलिंग मिसस्पेल हुए हैं, उनकी अलग से लिस्ट बना लो। सेम टेक्निक जैसे मैंने बताई टिप नंबर फर्स्ट और टिप नंबर टू में, वो यूज़ करके आपने उन पे वर्क करना है। मोस्ट ऑफ द टाइम जो लिसनिंग स्पेलिंग होती है वो रिपीट होते रहते हैं, तो ऐसे ही अगर आप वर्क करोगे तो हंड्रेड परसेंट जो आपके स्पेलिंग एरर है वो ख़त्म हो जाएंगे। So this is all about this video. Video अच्छी लगी लाइक शेयर comment करके जरूर बताना। Thanks for watching.